हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Welcome to AI Ninja. आज हमारे इस python सीरीज का है एपिसोड नंबर फोर। अब तक हमने बहुत सारी चीज़ें python में सीखी ली हैं, जैसे कि हमने चालू किया था प्रिंट, इनपुट, वेरिएबल्स क्या हैं, ऑपरेटर्स क्या हैं, एंड then हमने देखा था कि बेसिक डेटा स्ट्रक्चर लिस्ट कैसे काम करता है। हमने बनाया था एवेंजर से रिलेटेड गेम, एंड उससे पहले हमने बनाया था कैलकुलेटर, और उससे पहले बनाया था क्विज एप्लीकेशन। तो आज हम जो जिस एपिसोड पे पहुंचे हैं, आज हम एक्चुअली में देखेंगे लिस्ट। जब हम बात करते हैं लिस्ट की, तो एक्चुअली में हम लोग को दो तीन चीजें समझनी होंगी। जब आप python सीखेंगे ना, तो आपको ये सारे शब्द दिखने चालू होंगे। लिस्ट हो गया, स्ट्रिंग हो गया, है ना, टपल हो गया, डिक्शनरी हो गया, सेट हो गया, है ना। ये सारे शब्द आपको दिखने चालू होंगे और आप तब आप ऐसा फील कर सकते हैं बहुत ही ज्यादा ओवरवेलमिंग है। मैं तो एक सिंपल सा वेरिएबल को जानता था, लेकिन सर ये सारी चीजें क्या आ गई। देखिए, लिस्ट हो गई या इनमें से कोई भी एक चीज हो गई, इन्हें आप सीक्वेंस या कलेक्शन कहते हैं, ठीक है। इन्हें कहा जाता है कलेक्शंस। कलेक्शन का मतलब क्या होता है बच्चों? कलेक्शन का मतलब होता है एक ऐसा वेरिएबल जिसके अंदर आप बहुत सारी वैल्यूज स्टोर कर सकते हो। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैं जनरल वे में कहूं कि एक वेरिएबल है x जिसके अंदर है पांच, एक नंबर स्टोर किया मैंने x is equal to five, तो यहां क्या है, x एक ही वैल्यू कंटेन कर सकता है, या तो नंबर फाइव होगा या तो उसके अलावा कोई दूसरा नंबर हो सकता है। अगर मैं कहूं दूसरे एग्जाम्पल में, ये एक वेरिएबल हो गया, है ना, ये कितने वैल्यूज स्टोर कर सकता है, वन वैल्यू। लेकिन अगर मेरा नीड ये हो कि मेरे को वेरिएबल का नेम तो एक हो लेकिन इसमें वैल्यूज मैं बहुत ज्यादा स्टोर कर पाऊं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मेरी एक शॉपिंग लिस्ट है, ओके, एंड इसमें मैंने तीन आइटम्स लिखे हुए हैं। सपोज शर्ट है, उसके बाद पैंट, देन आप एक मान लो बेल्ट। ये सारी शॉपिंग के आइटम हैं जो कि मैं परचेज करने वाला हूं, है ना। अब एक बात देखोगे तो इसको मैं तो ऐसे भी तो लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं कि shop list equal to shirt, है ना, पैंट, बेल्ट। तो जब अगर मैंने इसे ऐसे लिखा तो ये क्या होगा, आप देखोगे, आप बोलोगे सर ये मैं समझ नहीं पा रहा, क्योंकि क्या इस वेरिएबल के अंदर शर्ट है, पैंट है या बेल्ट, इनमें से कौन सा वर्ड है वहां। तो इसलिए हम क्या करते हैं, एक सीक्वेंस एक कलेक्शन का यूज करते हैं। अगर मैं इसे स्क्वायर ब्रैकेट में डाल दूं तो इसे बन जाता है ये लिस्ट। एंड लिस्ट क्या कहता है, लिस्ट एक सिंपल सी चीज कहती है, okay, many values, many values under same variable name, Okay, same variable name के अंदर अगर आप बहुत सारी वैल्यूज डाल दो तो वो लिस्ट बन जाती है एंड उसका बेसिक है कि आपको ये ब्रैकेट्स लगाने होंगे। क्लियर? ये वाले नहीं, अगर आप गलती से इसको सेम मैं यहाँ लिख देता हूँ many values under same name, है ना। एंड कैसे लिखते हो, variable x is equal to list, इस तरीके से वो लिखा जाता है। बेसिक सिंटेक्स इसका ये है। ये चीज क्लियर हो गया। अब बात आती है लिस्ट, स्ट्रिंग, टपल, डिक्शनरी और सेट की। ये सारे सेम ही तरीके के, इन्हें कलेक्शन कहते हैं। python में इन्हें सीक्वेंस बोला जाता है, लेकिन एक्चुअली में दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में इन्हें कलेक्शन फ्रेमवर्क्स बोला जाता है, है ना। आगे चलते हैं। अब हम एक लिस्ट को लेते हैं। सपोज मैं एक लिस्ट बना रहा हूं डेज की, है ना। मैंने बनाया, पहला डे है मंडे, दूसरा डे मैंने लिख दिया ट्यूसडे, वेडनेसडे, फिर मैंने कोई नंबर लिख दिया वन टू थ्री, फिर मैंने कोई बूलियन वैल्यू लिख दी ट्रू, है ना। और उसके बाद मैंने कोई डेसिमल वैल्यू लिख देता हूं मैं वन पॉइंट जीरो नाइन, ठीक है। तो इस चीज को देखना, जब मैंने ये लिस्ट बनाई तो ये लिस्ट एकदम करेक्ट है, इसमें कोई एरर नहीं है। तो मैं लिस्ट के बारे में कुछ चीज और बताना चाहता हूं आपको। पहला, it can contain different data types, इसमें डिफरेंट डेटा टाइप्स आप लगा सकते हैं। Okay, it can contain different data types, है ना, क्लियर। और उसके बाद देखेंगे अब इसके अंदर कितनी वैल्यूज है। मैं अगर आपसे पूछूं ये डे नाम का जो कंटेनर है जिसके अंदर मल्टीपल वैल्यूज है उसमें कितने आइटम्स हैं, तो यहां मैं लिखता हूं टोटल आइटम कितने हुए गिनते हैं, टोटल आइटम कितने हुए, one two three four five and six, six items हैं इसके अंदर, है ना, सिक्स आइटम्स हैं इसके अंदर। अगर मैं आपको बोलूं, अब एक कंफ्यूजन वाली बात क्रिएट होती है, हम लोग को एक चीज की नेसेसिटी अभी यहाँ जनरेट हो रही है। अगर मैं कहूँ डेज, तो डेज के अंदर तो बहुत सारी चीजें हैं, तो मैं कैसे एक पर्टिकुलर वैल्यू को वहां से एक्सेस करूंगा? मेरे को क्या करना पड़ेगा कि मेरे को सपोज मंडे चाहिए, तो मैं क्या लिखूं कि कंप्यूटर मेरे को मंडे दे, है ना। क्योंकि अगर मैं सिंपल ये लिखूंगा, अगर मैं सिंपल ये लिख दूंगा कि प्रिंट करा दो डेज को, तो वो तो पूरी लिस्ट ही मेरे को प्रिंट करा के देगा, पूरी की पूरी लिस्ट प्रिंट करा के दे देगा। लेकिन जब मेरे को सिर्फ एक सिंगल वैल्यू चाहिए हो तो क्या करें? तो देखो, मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था इंडेक्स क्या होती है। जैसे हम अपने स्कूल में जाते हैं तो हमारे क्लास में हम लोग को एक पर्टिकुलर रोल कॉल होता है, एक रोल नंबर होता है।
उसी तरीके से जब भी हम कोई लिस्ट या सीक्वेंस बनाते हैं तो उसके अंदर जो आइटम्स होती हैं या वैल्यूज होती हैं उनका एक पर्टिकुलर रोल कॉल होता है। बात यह है कि हमारे क्लास में रोल कॉल चालू होता है वन से एंड लिस्ट या किसी भी सीक्वेंस के अंदर रोल कॉल चालू होता है जीरो से। तो अगर मैं मंडे का रोल नंबर देखूं तो ये हो गया जीरो, ट्यूसडे का रोल नंबर हो जाएगा वन, वेडनेसडे का टू, इस वन टू थ्री का थ्री, इसका ट्रू का फोर एंड इस डेसिमल वैल्यू का फाइव। तो टोटल आइटम्स मेरे सिक्स थे, टोटल आइटम्स मेरे सिक्स थे और मेरा जो लास्ट इंडेक्स होगा, लास्ट इंडेक्स या लास्ट आप कह सकते हो रोल कॉल, वो किसके बराबर हो जाएगा हमेशा? वो बराबर हो जाएगा total items minus one. Clear? Total items minus one. इस तरीके से अब आपको अगर लिखना हो कि सर ये समझ में आ गया, लेकिन एक डेफिनेशन लिखी जाए इसकी कि इंडेक्स क्या है। In a list every value has a unique roll call and that roll call is called as index. Clear? उसको हम इंडेक्स कहते हैं। पॉइंट ये है, नोट, इंडेक्स हमेशा जीरो से चालू होता है। Index always starts with zero, है ना। अब इसको थोड़ा देखते हैं, इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं। सपोज मैं यहाँ एक लिस्ट बनाता हूं, यहां मैं लिख देता हूं एक लिस्ट का नाम है, सपोज डेज के बारे में बनाया था, या मैं फ्रेंड्स से रिलेटेड बना देता हूं। फ्रेंड्स, अजय, विजय, विकास, एक और नाम ले लेते हैं, एंड then Neha, Sneha, कुछ नाम मैंने ले लिए, है ना। तो इस लिस्ट का पूरा का पूरा बायोडेटा निकालने की कोशिश करते हैं। क्या क्या निकालेंगे? पहले तो हम निकालेंगे ए, आइटम्स कितने हैं, ठीक है, बी लास्ट रोल कॉल क्या है, सी हम देखेंगे कि किसी भी वैल्यू को एक्सेस कैसे करना है, एक्सेसिंग वैल्यूज कैसे करनी है, है ना। ठीक है, आइटम्स कितने तो गिनते हैं, one two three four and five. Total items है आपके फाइव। लास्ट रोल कॉल क्या होगा, टोटल आइटम माइनस वन, तो ये हो जाएगा five minus one equal to four, है ना। <clears throat> ठीक है, अगर मैं जीरो से फोर तक नंबर लिखूं तो मेरे पास पांच ही नंबर होंगे, उसमें जीरो इंक्लूड हो जाता है। क्लियर? अगर मैं लिखूं, अगर आपको ये भी देखना हो, एक बार मैं सबके इंडेक्स लिख देता हूं। इसका इंडेक्स है zero, index one, index two, index three and index four. Clear? अगर किसी वैल्यू को एक्सेस करना हो तो कैसे लिखा जाता है, पहले आपको मैं सिंपल सिंटेक्स बताता हूं। आप लिस्ट का नाम लिखिएगा, है ना, फिर ब्रैकेट में वन सेकेंड, ब्रैकेट में उसका इंडेक्स वैल्यू लिख दीजिएगा, है ना। क्लियर? फॉर एन एग्जांपल अभी मैं यहां लिखता हूं, मैं अगर यहां लिखना चालू करूं, यहां थोड़ा ध्यान दीजिएगा, friends index roll call is zero, तो फ्रेंड्स नाम की लिस्ट में जीरोथ इंडेक्स पे क्या है हमको मिल जाएगा अजय। क्लियर? अगर मैं लिखूं फ्रेंड्स रोल कॉल है मेरा टू, तो फ्रेंड्स नाम की लिस्ट पे सेकंड नंबर के इंडेक्स पे है विकास। पंचायत वाला विकास भी हो सकता है ये। ओके, तो आपको क्या पता लगा कि जब भी आपको किसी वैल्यू को एक्सेस करना हो लिस्ट में, आपको लिस्ट का नाम स्क्वायर ब्रैकेट में कौन सी वैल्यू को आपको एक्सेस करना है उसका इंडेक्स देना पड़ता है। क्लियर? अब भाई देखते हैं, सपोज मेरे पास कोई लिस्ट है, मेरे पास एक लिस्ट है नंबर की, ये एक लिस्ट एक्स है one two twenty one thirty one forty one. तो इसमें मैं क्या क्या चीज कर सकता हूँ, बेसिकली मैं क्या कर सकता हूँ इस लिस्ट के साथ, है ना। पहली चीज तो ये कर सकता हूँ, देखो इसमें कोई भी वैल्यू ऐड या रिमूव कर सकता हूं। क्लियर? उसके अलावा क्या कर सकता हूं, किसी भी वैल्यू को मैं रिप्लेस कर सकता हूं। क्लियर? ये बेसिक चीज है, है ना, किसी वैल्यू को मैं रिप्लेस कर सकता हूं। तो अगर आप देखोगे ये तीन फंक्शन ही आपको बहुत सारी चीजें अलाउ कर देते हैं, और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं, लेकिन फिलहाल आप अब तीन पे ध्यान दो। इसका मतलब क्या है बच्चों, देखो ऐड और रिमूव करना। हो सकता है कि मैं इस लिस्ट में एक चीज ऐड करूं, मैं एक नंबर ऐड करना चाहता हूं 99, तो अगर जब मैं इसमें मैं ऐड करूंगा तो मैं इसे लिखता हूं x डॉट अपेंड, कि आप लास्ट में इसे ऐड कर दो। क्या ऐड कर दो भैया? 99। तो उसके बाद आपके लिस्ट जो लिस्ट है ना, ये ऐसे हो जाएगी 1 2 21 31 41 99। तो यहाँ क्या हुआ, आपके लिस्ट में आपने कोई चीज ऐड कर दी। आप रिमूव या रिप्लेस की मदद से इसमें से कोई चीज हटा भी सकते हो। उसी तरीके से अगर मैं लिखूं x first index, first index, तो इसका इंडेक्स वैल्यू है 0, इसका है 1। तो x की इंडेक्स वैल्यू अगर मैं लिख दूं 3, तो इसका मतलब क्या है कि मैं बोल रहा हूं कि इस वाले स्थान पे जो ये वाला स्थान है, ये वाला कंटेनर जो है, उसके अंदर अब 2 नहीं रहेगा, उसके अंदर अब 3 रहेगा। अगर मैं ये चेंजेस करूं तो इसके बाद x इस तरीके से बन जाएगा। क्लियर? तो आप बेसिक चेंजेस कर सकते हो। अभी हम जो प्रोग्राम बनाएंगे उसके अंदर हम बहुत सारी चीजें देखने वाले हैं। क्लियर? अब एक चीज आती है, जब भी आप python की बात करते हो एक कॉन्सेप्ट आता है म्यूटेबल और इम्यूटेबल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है python में और इसके ऊपर ही बहुत सारी चीजें काम करती हैं। म्यूटेबल का मतलब क्या होता है? Something that can be mutated, मतलब उसके अंदर आप चेंजेस बना सकते हो। एग्जाम्पल लेते हैं, बुक लिस्ट है ना, book list that I want to purchase. Clear? दूसरा एग्जांपल लेता हूं इधर, और ये एग्जांपल है class core book, class course books. Suppose क्या हुआ कि मैं बहुत ही ज्यादा नोवेल पढ़ने का मतलब मेरे को मन करता है और मैं बहुत ही ज्यादा नोवेल्स पढ़ता हूं, तो हो सकता है कि that books I want to purchase, इसमें 4 बुक्स हों, है ना, कोई बुक 1 फिर बुक 2, ऐसे करके इसमें 4 डिफरेंट बुक्स हैं। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बुक 3 एंड बुक 4। अब यहाँ क्या है, हो सकता है कि आपका जैसे आप चाहते हो कि आपको जो नॉवेल्स पढ़ने हैं वो थोड़े से मिस्टीरियस टाइप के हों, थ्रिलिंग टाइप के हों या नॉन फिक्शनल एलिमेंट्स आपको जैसे भी पढ़ने हों, it depends upon you, but the thing is ये चॉइसेस चेंज हो सकती हैं, ये चॉइसेस चेंज हो सकती है। आप घर से मन बना के निकले एक बुक का, लेकिन आप वहां गए, आपको देखी स्टोर पे कोई उससे भी बढ़िया बुक, आपने चेंज कर दिया। तो यहाँ क्या था, ये जो लिस्ट है, ये जो चीज है, ये म्यूटेट हो गई।
मतलब इसमें आपने चेंजेस बना दिए, चेंजेस बना दिए, है ना। इसमें से आप कोई बुक का नाम हटा सकते हो, उसकी जगह कोई दूसरा डाल सकते हो, या हो सकता है आप चार बुक खरीदने गए हो लेकिन आपका मन तीन ही खरीदने का किया, आपने तीन ही खरीदे। लेकिन ऑन the दूसरी साइड अगर आप देखोगे, जब ये क्लास कोर्स की बुक्स होती है, सपोज आप नाइन्थ क्लास के हो, तो वहाँ डेफिनेट बुक का सेट होता है कि भैया मैथ की यही बुक खरीदनी है, साइंस की यही खरीदनी है। तो यहाँ जो चीजें होंगी, यहाँ जो लिस्ट होंगी, सपोज यहाँ तीन बुक्स हैं, है ना, यहाँ तीन बुक्स है, एक साइंस की एनसीईआरटी है, मैथ्स एंड आपकी एसएसटी है सोशल साइंस की, ठीक है। ये तीन बुक्स है, आप इनमें चेंजेस तो कर नहीं सकते। अब आप साइंस खरीदने गए, आप थोड़ी ना बोलोगे यार मेरे को आप दे दो इंजीनियरिंग वाली science, it will not work like that. So ये जो चीज है, ये जो लिस्ट है, you can not mutate. जब हमारा एक सीक्वेंस होता है ना जिसमें हम चेंजेस कर सकते हैं या वो चेंजेस को अलाउ करता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम सिंपल सी चीज कहते हैं कि ये है एक म्यूटेबल सीक्वेंस। और जब हमें एक ऐसा सीक्वेंस मिलता है जिसके अंदर हम चेंजेस कर ही नहीं पाते या वो चेंजेस को अलाउ ही नहीं करता, तो उसे हम कहते हैं इम्यूटेबल सीक्वेंस, है ना। अब लिस्ट आपका म्यूटेबल है, इम्यूटेबल में आपका टपल हो जाता है, बहुत ही प्राइम एग्जांपल है, स्ट्रिंग्स हो जाता है, ऐसे करके बहुत सारे सीक्वेंस हो जाते हैं। बस कोर प्रॉपर्टी इनकी ये है कि अपने अंदर के चेंजेस को अलाउ नहीं करते, ये अपने अंदर बदलाव नहीं करना चाहते। क्लियर? इसी वजह से इन्हें इस तरीके से ट्रीट किया जाता है। अब आगे चलते हैं, बेसिक लिस्ट ऑपरेशंस। तो मैं इसके लिए आपको पूरा का पूरा एक चीट शीट ही प्रोवाइड करता हूं, क्योंकि यहां बहुत सारे ऑपरेशंस हैं। वन सेकेंड रुकिएगा, है ना। ये पूरे के पूरे आपके ऑपरेशंस हैं। देखिए मैंने आपको बताया था कि बेसिक ऑपरेशंस को आप डिवाइड कर सकते हैं दो या तीन बेसिक टास्क में। मेरा टास्क क्या हो सकता है, ऐड करना एलिमेंट को, ऐड करना। तो ऐड या तो मैं किसी लास्ट में करूंगा, देखो अपेंड हो गया, ऐड करना हो गया, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, इंसर्ट का यूज कर सकते हो। इंसर्ट और अपेंड क्या करेंगे, ये बेसिकली मैं आपके लिस्ट में कोई एक नया वैल्यू को ऐड कर देंगे, एक नया आइटम को जोड़ देंगे, सिंपल सी बात है। जब हम बात करते हैं कि अगर हमको पता करना हो किसी एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, तो हम ये वाले ऑपरेशन का यूज करते हैं कि लिस्ट डॉट इंडेक्स, इंडेक्स किसका इंडेक्स, किसी भी एक पर्टिकुलर वैल्यू का इंडेक्स चाहिए होगा तो उसे। तो एक काम करते हैं दोस्तों, हम लोग सारी चीजों को एक बार करके देखते हैं, एक लिस्ट बनाते हैं, then उसके अंदर चेंजेस करके देखते हैं, है ना। तीन सेगमेंट में मैं इसे डिवाइड करूंगा, क्लियर। एंड यहाँ पे मैं लिखता हूं, तो यहाँ पे मैं तीन चीजों में इसको आगे बढ़ूंगा। ऐड, दूसरा है रिमूव कैसे करें, है ना। उसके बाद हमें क्या करना है, क्या हम उसमें से कोई चीज कॉपी कर सकते हैं। चौथा चीज हम देखेंगे इंडेक्स कैसे प्राप्त करें। क्लियर? उसके लिए मैं यहां बनाता हूं एक लिस्ट। सिंपल सी बात है, सपोज मैंने लिस्ट बनाया, डेज का ही लिस्ट बना लेता हूं मैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Clear? तो ये हो गया। पहली बात तो अगर हमें देखना हो टास्क वन, टास्क वन इस तरीके से चलना है, find total number of the items, okay, items slash values, कितनी वैल्यूज हैं, तो ये कैसे फाइंड करेंगे, आपको कराना है प्रिंट, क्या कराना है, लिस्ट का नाम देना है आपको और लेंथ लिखना है जी। क्लियर? अब इसे रन कराइएगा। पहली बार ये टाइम लेता है थोड़ा कनेक्ट होने में, मैं हर क्लास में आपको बताता हूँ, घबराने की जरूरत नहीं है। हम्म, हम्म, हम्म। ओ ओ ओ वन सेकेंड, वन सेकेंड, एक छोटी सी मैंने एरर कर दी, मैंने लेंथ ऑफ ऐसे लिखना था, वो dot length another programming languages में यूज होता है, इसमें सिंपल सी बात है, कैसे करना है मैं यहाँ लिख देता हूँ। आपको यूज करना है लेन करके लिखना है और उसके अंदर लिस्ट नेम, है ना। ये आपको क्या रिटर्न करता है, ये रिटर्न करता है कितनी वैल्यूज है इसमें। अब देखो सात है ना, सेवन डेज होते हैं, सेवन वो आ गई। अगर मैं देखूं इंडेक्स, इंडेक्स की वैल्यू अगर मैं निकालने की कोशिश करूं, अगर मैं करता हूं, आप मान लो कि आपका लास्ट इंडेक्स क्या होगा, तो हमें पता है वो हो जाएगा आपका total number of items minus one, then it will be seven minus one. Clear? ये चीज हो गई है ना। और इधर देखो, अगर आपको निकालनी हो, one second, where is it, हाँ, अगर मेरे को इंडेक्स निकालना हो तो इस फंक्शन का यूज करेंगे डॉट इंडेक्स। मैंने यहां प्रिंट करा दिया, प्रिंट करा दो, क्या प्रिंट कराना है मेरे को, डेज डॉट इंडेक्स, किसका इंडेक्स प्रिंट कराना है, इस वैल्यू को यहां से कर लो कॉपी, इसको दे दो इस कोटेशन मार्क्स में एंड रन कराओ। तो इंडेक्स आ गया सिक्स, तो seven minus six equal, seven minus one equal to six. तो ये क्या हो गया, आपको पता लग गया लास्ट इंडेक्स था सिक्स, आपने उसे वेरीफाई भी कर लिया लास्ट वैल्यू का इंडेक्स निकाल के, है ना। बहुत सिंपल सी चीज है, क्लियर। अब एक बात और देखना दोस्तों, ये थोड़ा डिटेल में मैं जाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक लिस्ट के अंदर भी बहुत सारी लिस्ट हो सकती हैं जिसे नेस्टेड लिस्ट कहते हैं। तो आप ऐसा नहीं समझना कि एक लिस्ट के अंदर से वैल्यूज ही हो सकती हैं, है ना। तो एक नेस्टेड लिस्ट बना के देखते हैं। मैं सपोज एक लिस्ट बनाता हूँ, इसके अंदर मैं नंबर्स लिखता हूँ। पहले लिस्ट में नंबर है वन टू थ्री, उसके बाद है नंबर्स टू फाइव, ऐसे करके एक और लिस्ट है इसके अंदर, क्लियर। तो यहाँ क्या हुई दोस्तों, यहाँ अगर आप देखोगे तो इसके अंदर लिस्ट के अंदर क्या है, एक कलेक्शन है लिस्ट ही का, लिस्ट वन है एक, उसके अंदर है फिर लिस्ट टू, फिर उसके अंदर है लिस्ट थ्री, क्लियर। तो ये चीज अगर आपको कभी देखने को मिले कि एक लिस्ट के अंदर मल्टीपल लिस्ट है तो उसे कहते हैं नेस्टेड लिस्ट। सिंपल सी बात है, यहाँ आप लिख लेना if a list contains several list inside it, it is called as nested list. Simple सी बात है, ये चीज हो गई, है ना। अब हम बात करेंगे किस चीज पे, वैल्यूज को एक्सेस करने के लिए, उनको भी थोड़ा सा हम देखते हैं, ठीक है, क्लियर। पहले हम एक्सेस करते हैं, सपोज मेरे को चाहिए मंडे ट्यूसडे एंड वेडनेसडे, है ना, मंडे ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। तो अब मैं कैसे करूंगा, सपोज मेरे को चाहिए प्रिंट कराओ डेज वाली लिस्ट में जीरोथ इंडेक्स, है ना। तो अब देखना है क्या प्रिंट करेगा, मंडे। अगर मैं इसे कॉपी कर लूं और मैं यहां लिख दूं कि भैया अब मेरे को इंडेक्स वैल्यू जीरो की जगह चाहिए वन, तो ये अब क्या देगा मेरे को, ट्यूसडे। तो आपको पता लगा when you want to actually access some values in a list, तब आपको क्या करना पड़ता है, then you have to use what, you have to use indexes, because ये उनका यूनिक रोल कॉल है and basis upon the index आपकी चीजें काम करेंगी। क्लियर। बहुत ही सारी बेसिक चीजें मैंने आपको बता दी और मैंने प्रीवियस क्लास में आपको बताया था लूप्स के बारे में, है ना। If you want to use loops on a list, है ना, पहला लूप होता है वैल्यू ऑपरेटेड।
दूसरा आपका index operated. Clear? Value operated के लिए मैं सिंपल लिखता हूं, उसके लिए सिंपल सिंटैक्स होता है फॉर डे इन डेज। मैंने बोला जो मेरी लिस्ट है डेज करके, उसमें जितने भी डे है, for day in days print करा दो आप डे को। अब देखना है क्या प्रिंट कराएगा। सारी चीजें आपको प्रिंट होके मिल गई। यहां से देखना मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे सारी चीजें आपको मिल गई। तो ये क्या हुआ, आपका लूप का बॉडी बहुत ही ज्यादा छोटा है। आपने लूप को क्या बताया, आपने लूप को बता दिया भैया एक वेरिएबल, इसको ऐसे देखना, इस डेज को अगर आप नहीं समझ पा रहे हो इसको यहां से डिस्कार्ड करके आप देखना values slash items in days, मतलब जितने भी वैल्यूज और आइटम्स है इस डेज करके लिस्ट में उन सबको प्रिंट कर दो एक एक करके, एंड इसने वही किया। तो घबराने की बात नहीं है, कभी ऐसे आप मत सोचिएगा कि हाँ ये बहुत ज़्यादा टफ हो गया, बहुत ज़्यादा ईजी वे है अगर आप लूप का यूज़ करना चाहते हो ना लिस्ट। क्लियर? दूसरे तरीके का लूप होता है जिसमें हम कहते हैं इंडेक्स ऑपरेटेड, है ना। इंडेक्स ऑपरेटेड में आपको रेंज का यूज करना होता है। फॉर इंडेक्स, इंडेक्स कहाँ से चालू होती है, इन रेंज। क्लियर? रेंज कहाँ से हमेशा इंडेक्स चालू होती है, इंडेक्स चालू होती है जीरो से। हमको जाना है कहाँ पे, हमारा एंड पॉइंट प्लस वन। अगर इंडेक्स मेरे सिक्स है तो सिक्स प्लस वन सेवन, तो वो क्या हो गया, वो हो गया total number of values, length of list. Clear? And उसके बाद आपने दे दिया क्या, आपने दे दिया number of steps that you want to take. फिर आपने प्रिंट करा दिया सेम चीज। यहां प्रिंट क्या कराना है आपको, लिखना है डेज इंडेक्स। क्लियर? इसे अब रन कराता हूं मैं, ये भी सेम ही चीज देगा, लेकिन यहाँ क्या हुआ आप देखोगे सेम ही आउटपुट है, एक यहाँ थोड़ा सा आपका टास्क बड़ा हो गया। देखो एक बात याद रखना है ना, ये वाला आपका 80% टाइम आप इसको यूज करोगे, 80% टाइम आप सिंपल सिंटैक्स को ही यूज करोगे, आपकी नीड इससे ज्यादा नहीं होगी। लेकिन अगर मैं आपको कुछ टिपिकल सवाल दे दूं, मैंने बोल दिया आपको एक लिस्ट में उन्हीं नंबर्स को आप प्रिंट करें या उन्हीं वैल्यूज को आप प्रिंट करें जिनकी इंडेक्स या रोल कॉल वैल्यू कोई एक इवन नंबर हो, तब आपको क्या चाहिए होगा, आपको एक्चुअली में इसका इस्तेमाल करना होगा, इसका इस्तेमाल करना होगा। क्यों? क्योंकि अब ये वैल्यू से नहीं खेल रहा है, ये इंडेक्स से खेल रहा है, है ना। ऊपर वाला वैल्यू से खेल रहा था, ये इंडेक्स से खेल रहा है। तो ऑल दो ये लिखने में थोड़ा ज्यादा बड़ा है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, बट ये आपको बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ, आप कह सकते हो, डिटेल्ड प्रोसेस प्रोवाइड करता है कि क्या हो रहा है। क्लियर?
तो इस तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे। दोनों तरीके के हमने वो देख लिया किस तरीके से आपने लिख सकते हो, index operated and second one is values operated. Clear? अब देखो बच्चों, आज का हमारा क्या था, ए में होटल मैनेजमेंट सिस्टम बनाना है। होटल मैनेजमेंट सिस्टम बनाते ही हम इसके बहुत सारे फंक्शंस को समझ पाएंगे। थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। सपोज एक होटल है, इसका नाम ले लेते हैं हम लोग सनशाइन इन, है ना। सनशाइन इन के पास पांच होटल रूम्स है जो कि वो अलॉट कर सकता है। रूम नंबर मान लो 101, 102, 103, 104, 105। तो इसके पास पांच रूम्स है। ये क्या है, टोटल नंबर ऑफ रूम्स है, टोटल रूम्स। ये पांच ही रूम्स है जो ये अलॉट कर सकता है। आपका क्या टास्क है, आपके पास कोई बंदा आएगा, है ना, पहले आपको ये चेक करना है क्या वो कस्टमर है, क्या वो कस्टमर है। कस्टमर है तो उसको आप क्या दोगे, कस्टमर है तो आप उसको दो चीजें करने दोगे, एक तो चेक इन करने दे सकते हो उसे, है ना, और दूसरा चेकआउट। क्लियर? एक तो चेक इन करने दो या तो चेकआउट करने दो। दूसरी चीज आप क्या कर सकते हो, आपको चेक करना होगा अगर कोई मैनेजर है, है ना, अगर कोई मैनेजर है जो कि देख रहा हो कि सारी चीजें काम कैसे कर रही हैं, तो अगर कोई मैनेजर है तो आप क्या करोगे, उसको आप डेटा शो करोगे, कितने रूम्स ऑक्यूपाइड है, कितने रूम्स वेकेंट है, कितने टोटल नंबर ऑफ रूम्स है। तो मैनेजर को आप वेरीफाई करोगे कि पहले ये मैनेजर ही है, उसके बाद टोटल रूम्स शो करोगे, है ना, एंड उसके बाद क्या करोगे, वेकेंट, उसके बाद ऑक्यूपाइड, ये सारे रूम आप उसको दिखाओगे ताकि उसे पता लग जाए कि हाँ यार ये मेरे प्रेजेंट डे की स्थिति ये है। क्लियर? ये सारी चीजें हो गई। अब हमेशा एक याद रखना कि ये प्रोजेक्ट बहुत ही सिंपल है, लेकिन इसको बनाने के थोड़ा आपको बहुत सारी चीजें यूज करनी पड़ेंगी, है ना। एक एग्जांपल ले लो कि मैं एक कस्टमर हूं, कस्टमर हूं मैं एक सी वन, और मैंने क्या किया, मैंने चेक इन किया। अब मैंने चेक इन किया तो एक टोटल रूम्स की लिस्ट होगी, तो एक ऑक्यूपाइड रूम्स की लिस्ट होगी, एक वेकेंट रूम्स की लिस्ट होगी। सपोज मैं करता हूं ऑन अ प्रेजेंट डे, क्या हुआ, मेरे ऑक्यूपाइड में है रूम नंबर 103 और 105, ये रूम भरे हुए हैं। वेकेंट रूम कौन से हो गए, 101, 102, 104, है ना। ये फिलहाल की स्थिति है। बंदा आया कस्टमर वन और उसने बोला मेरे को आप रूम अलॉट कर दो। तो आप किस में से अलॉट करोगे, आप जो रूम वेकेंट होगा उसी में से तो अलॉट करोगे। आप सिलेक्शन जो बनाओगे कि एक कोई भी रैंडम रूम उठा लूं मैं यहां से, वो कहां से बनाओगे, वेकेंट रूम्स में से। आपने सिलेक्शन बना ली, अब उसके बाद क्या करना होगा, वो रूम तो भर गया, आपने उसे दे दिया, रूम भर गया। उसके बाद यहां से आप उस वैल्यू को हटा दोगे एंड उसे ऐड कर दोगे ऑक्यूपाइड रूम्स में। थोड़ा दिखाऊं मैं डिटेल में आपको, देखो यहां देखता हूं, 101, 102, 103, 104, 105, ठीक है। रूम नंबर्स, ये सारे रूम नंबर्स है। ऑक्यूपाइड रूम आपने लिख दिया 101, 102। वेकेंट रूम आपके हो जाएंगे 103, 104, 105, ठीक है। कस्टमर आया और आपने उसे सपोज रूम अलॉट किया, कहां से अलॉट करोगे रूम आप? वेकेंट रूम में से, वेकेंट रूम में से, ओके। क्या करोगे? रैंडम रूम, क्लियर। तो अलॉट करने से पहले वेकेंट रूम की कंडीशन क्या थी भैया? वेकेंट रूम तो मेरे पास 3 थे यहां। अगर मैंने सपोज उसको अलॉट कर दिया, अलॉटेड रूम है उसका 103, है ना। अब जैसे ही मैं उसको रूम अलॉट करूंगा तो क्या होगा, उसको यहां से हटाना पड़ेगा वेकेंट रूम के लिस्ट से, उसको यहां से हटाना पड़ेगा। एंड कहां लेके जाएंगे उसको? उसको हम लेके चले जाएंगे आपके ऑक्यूपाइड में, है ना। अगर वेकेंट उस टाइम ये थी और ऑक्यूपाइड आपकी क्या थी? ऑक्यूपाइड थी 101, 102। तो अब वो क्या हो जाएगी, वेकेंट आपकी हो जाएगी 104, 105 और ऑक्यूपाइड आपकी हो जाएगी 101, 102, 103। समझ में आया? ये सारी प्रोसेस है, हटाना, ऐड करना। तो इसी के बेसिस पे हमारा एक छोटा सा बहुत प्यारा सा एप्लीकेशन बनके रेडी हो जाएगा। क्लियर? चलते हैं, इसको बनाने की कोशिश करते हैं। तो हमेशा की तरह चालू करेंगे, प्रिंट कराते हैं कुछ बहुत सुंदर सा, 3 स्टार्ट में, 3 एंड में, इसके बीच में आप अपना क्लियर, ये चीज हो गई, ये हमने प्रिंट करा दिया। एंड सपोज एक स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, डे है आपका सपोज मंडे, एंड यहाँ पे आपके सॉफ्टवेयर में टाइम दिखा रहा है क्लियर, ये आपकी चीज़ें हो गई, डेट हो गया, टाइम हो गया, एंड उसके बाद एक छोटा सा नीचे वो लगा देते हैं क्लोजिंग का। बहुत बढ़िया। हम्म, चलो एक चीज़ यहाँ करते हैं, यहाँ भी एंडिंग में प्लस मार्क लगा देते हैं। ये क्लियर, ये हो गया सिंपल सी चीज़। अब इसे रन करा के देख लो, पहले ये ऐसी स्ट्रक्चर में प्रिंट कर रहा है। हाँ, जैसे ये है ना, इसको आप कर देना एंटर एंड then इसको यहाँ ले आना, तो आपकी ये चीज़ करेक्ट हो जाएगी। क्लियर, ये आपका आ गया सनशाइन इन करके एक होटल है। एंड उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, आपको अब बनानी है लिस्ट्स बनानी है। कौन कौन सी लिस्ट बनानी है, लिस्ट होंगी, पहली तो होगी रूम नंबर्स की, जिसमें सारे रूम नंबर्स लिखे जाएंगे। फिर होगी वेकेंट रूम लिस्ट, फिर होगी ऑक्यूपाइड रूम लिस्ट। क्लियर, तो यही बनाते हैं। सपोज मैंने लिखा आर, यहाँ लिख देता हूँ रूम नंबर, ये रूम नंबर है और इसमें मैं पांच रूम्स दे देता हूँ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, है ना। अब मैं सोच लेता हूँ कि अब मैं बनाता हूँ वेकेंट का, वेकेंट रूम। मैं बोल देता हूँ कि रूम नंबर एक सौ तीन से लेके एक सौ पाँच तक सब वेकेंट है, चार और एक सौ पाँच। क्लियर। अगर ये सारे वेकेंट है तो ऑक्यूपाइड में कौन कौन से होंगे, ऑक्यूपाइड में सिंपल सी बात है आपके हो जाएंगे एक सौ एक एंड एक सौ दो। ठीक है, ये आपका इनिशियल स्टेज है कि भैया on a given day Monday को इतने टाइम पे मेरे सॉफ्टवेयर में क्या है कि इतने रूम्स तो हैं मेरे पास, वेकेंट रूम ये है एंड ये वाला स्टेटस है ऑक्यूपाइड रूम्स का। क्लियर। अब हमें क्या पता करना है, दो टाइप के लोग मेरे पास लॉगिन कर सकते हैं, मतलब मेरे पास दो टाइप के लोग आ सकते हैं, या तो वो हो सकता है कस्टमर या तो वो हो सकता है क्या, मैनेजर। क्लियर। तो अब ये देख लेते हैं। मैं यहाँ एक सिंपल सा क्वेश्चन लिखता हूं, type login type, okay, type login, simple सा क्वेश्चन।
are you a customer, clear, क्या आप कोई कस्टमर है, है ना। अगर टाइप लॉगिन आपका आ जाता है बराबर यस के, कि हाँ भाई मैं एक कस्टमर हूँ, देन क्या होंगे, तब आपके पास दो रिक्वेस्ट आप दे सकते हैं, वो होगी ईदर फॉर चेकिंग इन और चेकिंग आउट, है ना। तो हम लोग चलते हैं देन फॉर चेक इन, है ना। अब आपको यहाँ उससे फिर से पूछना पड़ेगा कि what they actually want to do, okay, कि वो चेक इन करना चाहते हैं, चेक आउट करना चाहते हैं। अब यहाँ पे आप लिख लो रिक्वेस्ट, आप यहाँ पे लिख लो you want to check in और चेक आउट, क्लियर। आप चेक इन करना चाहते हैं, चेक आउट करना चाहते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे हम एक चीज़ और करेंगे, यहाँ पे मैं लिखूंगा इफ चेक इन, अगर मैं चेक इन करूँगा तो ये सारा टास्क मैं यहाँ करूँगा, है ना। तो मैंने लिख दिया इफ, वन सेकेंड मैं इसको क्लोज कर दूँ ताकि आपको विजिबल हो अच्छे से। हाँ, आपकी जो रिक्वेस्ट है वो किसके बराबर है कि भैया चेक इन। अगर आपकी रिक्वेस्ट है चेक इन, तो आप क्या करोगे, आप उसको सीधा सा मैसेज बोलोगे wait a second we are allotting a room for you, है ना। क्लियर। आप बोल दो उसे प्रिंट करा दो wait few seconds we are allotting you a room, है ना। क्लियर, ये बात हो गई। अब उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको जो वेकेंट रूम है इसमें से सिलेक्शन बनानी होगी रैंडम। सो मेरे को एक लिखना होगा, मेरे को random selection from the vacant room. पहला स्टेप तो मैं ये करूँगा, दूसरा स्टेप क्या करूँगा देखो, remove the selected room number from the vacant room list, है ना। उसके बाद क्या करूँगा, add the selected number to the occupied room list. ये तीन टास्क मेरे को करने हैं, ओके। अब इसको थोड़ा ध्यान से देखना। अगर मेरे को कोई रैंडम सिलेक्शन करनी हो बच्चा, तो मैंने आपको प्रीवियस उसमें बताया था कि रैंडम मॉड्यूल का यूज करना है, तो आप यहाँ कहीं रैंडम को इंपोर्ट करा लो, वन सेकेंड, मेरा कैप्स लॉक ऑन रहेगा। क्लियर? और एक चीज और है, जैसे आपने यहाँ लिख तो दिया वेट टू सेकेंड्स, उसके बाद आपको थोड़ा इंतजार भी तो कराना होगा, तो एक और मॉड्यूल है रैंडम से के जैसा टाइम, है ना। सो ये टाइम क्या करता है, जैसे आपका आउटपुट तुरंत आने लगे, आप बोलो उसको एक सेकंड डिले कर दो, दो सेकंड डिले कर दो, तो आप उसका यूज कर सकते हो। क्लियर? ये सारी चीजें हैं, आपको यहाँ लिखना है। अब इसको करते चलते हैं। पहले क्या करना है आपको, इससे पहले वेट लिख दो, वेट फॉर टू सेकेंड्स। ये सारे स्टेप्स है ग्रीन में, अब इनको कोडिंग में बदलता चला जाऊंगा, है ना। कैसे करना है, मैं लिखूंगा टाइम डॉट स्लीप, दो सेकंड के लिए आप प्रोग्राम को रोक देना, उसके बाद आप फिर से चलना, ठीक है। तो दो सेकंड का ब्रेक हो गया। Random selection has to be made from the vacant room. So मैंने एक वेरिएबल बना लिया सेलेक्टेड रूम, या आप कह दो सेलेक्टेड रूम। सेलेक्टेड रूम एक रैंडम चॉइस होगी, कहां से, वेकेंट रूम से, ठीक है। क्लियर? ये सारी चीज हो गई। अब उसके बाद क्या करना है, वेकेंट रूम से आपने सेलेक्ट तो कर लिया, अब उसको रिमूव करना है। अब आ जाते हैं हम यहाँ पे इस चीज में। अगर हमें कोई भी चीज रिमूव करनी हो तो ये क्या लिखा है यहाँ पे, अगर आप देखो, अगर इस पर्टिकुलर लिस्ट को लूं अगर और रिमूव करके एक वैल्यू दूं तो वो वैल्यू वहां से रिमूव हो जाएगी, है ना। फर्स्ट अकरेंस उसको वो कर देगा। लेकिन हमारा फर्स्ट अकरेंस की तो यहाँ दिक्कत ही नहीं है, यहाँ तो दिक्कत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारी चीज़ें रिपीट ही नहीं कर रही हैं। तो यहाँ सिंपल सा हो जाएगा। अगर मेरा ये रूम्स का लिस्ट है, देखना, अगर मेरी लिस्ट है 103, 104, 105 और सपोज रूम अलॉट कर दिया कंप्यूटर ने 103, है ना, और उसके बाद मैं अगर लिखूं सपोज है लिस्ट x, मैंने लिखा x डॉट रिमूव, क्या रिमूव करना है, रैंडमली जो आपने सेलेक्ट किया, रैंडम सेलेक्टेड रूम, तो ये तो काम कर जाएगा और हमारा चीज यहाँ से रिमूव हो जाएगा, हमारी लिस्ट भी अपने आप चेंज हो जाएगी। सिंपल सी बात है, है ना। तो इस तरीके से यहाँ काम करना है। हमें क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको वेकेंट डॉट रिमूव, क्या रिमूव करना है आपको, सेलेक्टेड रूम। क्लियर? सिंपल सी बात है। आपने यहां से तो उसे रिमूव करा दिया, है ना, यहां से उसे रिमूव करा दिया। उसके बाद उसको क्या लिखा है, remove from the vacant room list, add the selected number to the occupied room list. अगर आपको ऐड कराना हो तो आप हमेशा बाय डिफॉल्ट यूज करना अपेंड मेथड का। अगर आप कुछ भी इसमें ऐड कराना चाहते हो लिस्ट के एंड में ऐड हो जाएगा। क्लियर? तो यहां आना आप, यहाँ पे लिखना ऑक्यूपाइड रूम डॉट अपेंड। क्या अपेंड कराना भैया मेरे को, सेलेक्टेड रूम। क्लियर, सारा हमारा काम पूरा हो गया, पूरा सिस्टम अपडेट हो गया। एक रैंडम रूम हमने सेलेक्ट कर लिया वेकेंट रूम में से, उसे ऐड करा दिया हमारे वेकेंट से रिमूव करा दिया पहले तो, उसके बाद ऐड करा दिया कहाँ से, उसको ऐड करा दिया ऑक्यूपाइड में। क्लियर। अब उसके बाद एक चीज और, अब आपको प्रिंट कराना होगा क्या रूम नंबर आपने लिया, इज कौन सा रूम नंबर है, उसके बाद सेलेक्टेड रूम। क्लियर, इतने पार्ट को चेक करके देखते हैं। Are you a customer? Yes I am a customer. Check in. Clear, wait few seconds, we are allotting a room to you, the room number is this. So ये प्रोग्राम सही काम कर रहा है यहाँ तक। ये तो आपने एक रिक्वेस्ट को किया अगर चेक इन हो, अगर चेकआउट की रिक्वेस्ट आ गई तो क्या करोगे दोस्तों, तो उसके लिए यहाँ देखते हैं, है ना, यहाँ से आप लिखना, यहाँ आप सीधा लिख देना एल्स, अगर चेक इन है तो यहाँ एल्स आप कुछ भी करना। एल्स में आपको क्या लिखना पड़ेगा, एल्स में हम लिख देते हैं steps that we have to follow. Check, आप बोलो take room number from the customer and check if it is a valid room number. Clear, आप रूम नंबर ले लो और चेक करो वैलिड रूम नंबर है। उसके बाद अगर आप क्या करोगे, उसके बाद then you have to do one thing, आपको remove that room from the, कहाँ से आपको रिमूव करना है, ऑक्यूपाइड से, क्योंकि अब वो ऑक्यूपाइड था एंड और वो वेकेंट होने जा रहा है। Add that room to vacant. Clear, ये हो गया। इसको आप देख लेते हैं, सिंपल सी बात है। सो हम बोलेंगे आर, एम, आर एम लिख देते हैं room number. So room number हम लिखेंगे इनपुट, क्या इनपुट में हम लेंगे, हम लेंगे please tell the, the room number that you were staying in.
एंड उसके बाद हमें चेक करना होगा if R M N क्या ऑक्यूपाइड। अगर ये रूम नंबर प्रेजेंट है ऑक्यूपाइड लिस्ट में, देन हम लोग कुछ टास्क करेंगे। वो टास्क हो जाएगा रिमूव कर देंगे ऑक्यूपाइड से, ऐड कर देंगे वैकेंट में, है ना। क्या करना है, ऑक्यूपाइड से पहले से कर दो रिमूव, क्लियर, ऐड कर दो किसमें, वेकेंट में। सिंपल सी बात है। अब उसके बाद मैसेज प्रिंट करा दो कि भैया सारा काम हो गया है, thanks for checking in, thanks for staying with us, I hope that आप फिर से आके स्टे करेंगे, ऐसा कुछ मैसेज प्रिंट करा देता हूँ मैं। Thank you for choosing the Sunshine Inn. Clear, ये हो गया, है ना। तो अगर आप चेकआउट कर रहे हो तो क्या होगा, आपको पहले ये भी तो बताना होगा कि आपका रूम नंबर वैलिड है कि नहीं, है ना। अगर इफ वाला ये हुआ, एल्स अगर आपका रूम नंबर वैलिड नहीं है तो एल्स, एल्स आपको क्या करना है, एल्स आप लिख देना print invalid room number. Clear, simple सा है, इनवैलिड रूम नंबर, है ना। थोड़ा मैं इसे जूम आउट करता हूं बच्चों, तो इसको देखना। अगर ये लॉगिन है यस, अगर आप कस्टमर है तभी सारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। ये चेक इन के लिए हो गया, अगर आपके रिक्वेस्ट थी चेक इन के तो ये हो गया, एल्स चेकआउट के लिए हो गया। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, if check in else if checkout हो। क्लियर, बहुत सिंपल था, बहुत मजेदार प्रोग्राम है, बनता चला जा रहा है। अब सर आपने ये तो बताया अगर कोई मैनेजर हो तो, मैनेजर हो तो, तो अगर यहाँ आपका कस्टमर टाइप लॉगिन है कितना, यस है, तो तो ये सारी चीजें हुई सर। अगर मेरा कस्टमर टाइप लॉगिन टाइप है नो, मतलब मैं कस्टमर नहीं हूँ मैनेजर हूँ, तो भैया मैनेजर का आपको क्या बनाना होगा, मैनेजर का आप बना लो एक नेम और पासवर्ड, ठीक है। नेम बना लो मैनेजर का, मैं तो कुछ फनी सा देता हूँ, जॉन सीना, है ना, और उसका पासवर्ड कर देता हूँ वन टू थ्री, सिंपल सा है। एंड यहाँ पे देखो सारी चीज कब हुई, ये इसके अंदर है। मैं देखो यहाँ पे आप कंफ्यूजन में फंस सकते हो, तो मैं आपको थोड़ा सा हेल्प करूंगा, यहाँ थोड़ा सा इसे डिटेल में समझेंगे सिर्फ स्ट्रक्चर को। ये सारा एक इफ के अंदर है दोस्तों। कैसे, इफ कस्टमर है या मैनेजर है तो कुछ होगा। अब कस्टमर के अंदर भी दो चीज है, चेक इन है, चेकआउट है, है ना। चेकआउट के अंदर भी क्या है, वैलिड रूम दे रहे हो कि इनवैलिड रूम दे रहे हो, है ना। तो एक तरीके से लैडर सिस्टम फॉर्म होता जा रहा है, कंडीशन के अंदर कंडीशन, तभी ये काम कर रहा है, ठीक है। अब मैनेजर वाला बना दिया मैंने, अब मैनेजर को चेक कर लेता हूँ कि वो मैनेजर है तो मैं डिस्प्ले करा दूंगा, then we will improve it a little bit, basic structure ready करके तब से इंप्रूव करना चालू करेंगे। एल्स आप क्या बोलोगे, दो वेरिएबल बना लो, इनपुट, यहाँ पे आप एक्स में नेम ले लेना और वाई में उसका पासवर्ड ले लेना। क्लियर, ये हो गया। अब आपको चेक करना है कि भैया आपका जो आपने नेम दिया और पासवर्ड दिया वो सही है कि नहीं। मैं लिखूंगा एल्स के अंदर इफ जो एक्स है वो बराबर है किसके, नेम, एंड वाई है बराबर किसके, पासवर्ड के। हमने एंड और इसको तो बहुत अच्छे से समझा ही है, है ना, तो कोई ऐसी बात है नहीं। अब देखो इसका मतलब क्या है, या तो उसका नेम भी मेरे को सही मिलना चाहिए और पासवर्ड भी सही मिलना चाहिए, तभी कोई चीज़ होगी। तब आप क्या करोगे, आप प्रिंट करा दोगे सारी लिस्ट को। किसको आप प्रिंट करा दो, the total room is, उसके बाद आप रूम्स करके जो लिस्ट है रूम नंबर वाली उसको प्रिंट करा दो। फिर प्रिंट करा दो आप क्या, the occupied room is N, किसको प्रिंट कराओगे आप, ऑक्यूपाइड वाली रूम लिस्ट को प्रिंट करा दो, या उसी तरीके से आप वेकेंट वाली प्रिंट करा दो, है ना। उसके बाद यहाँ लिख दो वेकेंट रूम, सिंपल सी है, है ना। अब देखो इस, इसको रन कराता हूँ तब आपको समझ में आएगा। थोड़ा सा मैं कस्टमर हूं मैं, नो, नाम है जॉन सीना, 1 2 3, क्लियर। तो सारी चीज अगर आप मैनेजर हो तो सारी चीजें आ रही हैं, लेकिन दोस्तों बात यह है ना, ये प्रोग्राम एक ही बार चल रहा है, एक ही बार चल रहा है, और हमने कैलकुलेटर वाले में देखा था कि एक वाइल लूप की मदद से मैं चीज़ों को बार-बार चला सकता हूँ, है ना। तो यहाँ एक इसको सबको वाइल लूप के अंदर रखने की कोशिश करते हैं।
है ना। आप यहाँ पे क्या लिखो, यहाँ पे put everything in a while loop. Simple सी बात है, हमने लिखा एक वेरिएबल बना दिया मैंने, सपोज यस, यस के अंदर मैंने लिख दिया ट्रू, ठीक है। स्टार्ट पॉइंट हमारा हो गया यस, और इसको मैं लिख दूंगा वाइल यस, जब तक आपका प्रोग्राम कह रहा है यस। अब इसको करने के एक सिंपल सा सबको सेलेक्ट करना, यहाँ से ऐसे सेलेक्ट करते चलो, करते चलो, करते चलो, यहाँ पे लिया एंड टैब दबा दिया, ठीक है। अब ये सारे इंडेंटेशन करेक्ट हो गया, क्लियर। वाइल यस मतलब हाँ मेरे को ये चीज़ लगातार चलानी है, सारा काम हुआ, तामझाम हुआ। उसके बाद मैंने क्या पूछा, उसके बाद मैं क्या पूछूंगा यहाँ, देखो यहाँ पूछना, आप ले लो आ, एक वेरिएबल ले लो कंटिन्यू चॉइस, आपकी चॉइस क्या है, इनपुट आपको ले लेना है do you want to continue the software, आप अपने सॉफ्टवेयर को कंटिन्यूस चलाना चाहते हो, है ना। If continue choice आपकी जो है वो है यस, ओके, यस तो ऐसे ही रहेगा, अगर नो आपको लूप को कर देना है क्या, आपको यहां कर देना है ब्रेक, सिंपल सी बात है। अब देखो अब आएगा मजा, क्या मैं कस्टमर हूँ, यस, ठीक है, आ, मैं चेक इन कर रहा हूँ एंड मेरे को अलॉट हुआ, टाइम लिया उसने 104 अलॉट हुआ, मैं कस्टमर हूँ, नो, है ना। नेम है मैनेजर का जॉन सीना, पासवर्ड है 123, क्लियर। तो अब क्या हुआ, अब देखो लिस्ट चेंज हो गई। पहले वेकेंट में क्या थे, पहले वेकेंट में थे 3, इधर देखना 3 थे, उसमें से 104 अलॉट हो गया तो वेकेंट से हट गया, क्लियर, समझे। अब ये चलता रहेगा, चलता रहेगा, मतलब आपका ये पूरा का पूरा सिस्टम रेडी हो गया है, क्लियर। अब ये था हमारा बहुत छोटा सा प्रोग्राम, लेकिन दोस्तों याद रखना कि बहुत सारे लिस्ट के फंक्शंस होते हैं, है ना। आपको इन सारे फंक्शंस को प्रैक्टिस करना होगा। एक बार हमने ये प्रोग्राम तो बना लिया, एक काम करते हैं, मैं लिख देता हूँ बेसिक फंक्शंस जो आपको आने चाहिए। देखिए आप अभी अर्ली स्टेज पे हैं, सो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपको ये सारे फंक्शंस तो बेसिक आने चाहिए, है ना।
अपेंड आप प्रैक्टिस करिएगा, इंसर्ट प्रैक्टिस करिएगा, रिमूव प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है, क्लियर प्रैक्टिस करिएगा, कॉपी एंड यहाँ से देख लेता हूँ मैं एक बार और कौन सा आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। सॉर्ट तो अभी आपको उतना ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पॉप और इंडेक्स की, ये सारे प्रैक्टिस आपको करने पड़ेंगे, पॉप और इंडेक्स। क्लियर। और अभी जो हमारा ये हुआ ना, ये तो ऐड कराया, रिमूव कराया, इन सारी चीज़ों से ही हमारा सारा चीज़ पूरा हो गया। क्लियर। तो ये था, आप कर सकते हो बहुत छोटा सा प्रोग्राम। आज इस साथ देखिए, हमारे इस python सीरीज का एम ये नहीं है कि आपको पूरा python एक बार में हम लोग सिखा पाएंगे चार एपिसोड में, नहीं। लेकिन हाँ, मेरा ये एम है कि मैं आपका हाथ पकड़ के python से आपको फेमिलियर करा दूं, है ना। हर एक क्लास में हम लोग लेते हैं एक नया टॉपिक, उस नए टॉपिक के साथ बनाते हैं एक नया प्रोजेक्ट। तो जो हमारा आने वाला कोर्स है जिसमें हम लोग सिखाएंगे python, जनरेटिव ए आईज, सो उस कोर्स का एक तरीके से आपको ये प्रीव्यू दिया गया है कि how we will teach, what will be the things that we are going to teach. हम लोग हर एक क्लास में गेम्स बनाएंगे, प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। सो हमारी एक बहुत मेन स्ट्रीम लर्निंग नहीं होगी, बहुत ही ज़्यादा फन लर्निंग होगी, बिकॉज हम रियल वर्ल्ड के सिनेरियोज को इमिटेट करेंगे with the help of Python, है ना। आई होप आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आया होगा। मैं हूं विशाल, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।